Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले nath bio-genes के बारे में। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैं आपको कम्प्लीटली डिटेल देने वाला हूँ और इसलिए पहले आपको वीडियो एंड तक देखना है, फिर बाद में आपको सोचना है क्या करना है ये शेयर के साथ। ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो प्लीज़ एंड तक देखो क्योंकि तभी आप सीख पाओगे, नहीं तो आप आधा अधूरा एक मिनट दो मिनट देखोगे, कुछ समझने वाला नहीं है। जो आप आपकी कमाई है सालों से जो जीरो हो रही है मार्केट से या माइनस में हो, वो माइनस में ही रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दिखाने वाला हूँ, देखो बहुत लोगों का ऐसा नहीं है कि सभी लोग प्रॉफिट में ही होते हैं शेयर मार्केट में, बहुत लोग लॉस में है, तो ये शेयर ने भी बहुत लोगों को लॉस दिया है। तो यहाँ पर ये कंपनी के बारे में मैं थोड़ी डिटेल देना चाहता हूँ कि क्या-क्या है, कंपनी का बिजनेस कैसा है। तो ये बहुत बार मैं दे भी चुका हूँ, लेकिन जो नए लोग जुड़ेंगे उनके लिए मैं रिपीटेड कर देता हूँ ये चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पर पहले देख लो कि मैंने कब कब वीडियो डाले हुए हैं, जिससे आपको आइडिया आ जाएगा। तो पुराने वीडियोस भी आप अगर चैनल से देखना चाहोगे तो देख सकते हो। तो तब क्या प्राइस था, सारी चीज़ें मैं जब इसमें प्रॉफिट लूँगा तो पूरा वो सारे वीडियोस का रिव्यू भी फिर से करूँगा, ठीक है। तो 24 नवंबर 2021, देखो नवंबर 2021 को मैंने पहला वीडियो डाला था इसका, nath bio-genes का, ठीक है। कम्प्लीटली पूरा 37 मिनट का इसका वीडियो मैंने बनाया था, कम्प्लीटली इसके बारे में डिटेल दी थी। फिर नेक्स्ट वीडियो आया 6 फरवरी, 2-3 महीने बाद फिर से एक वीडियो डाला मैंने, ठीक है। और लेटेस्ट वीडियो ये था, उसके बाद उसके बारे में लेटेस्ट जो भी अपडेट आया था उसके बारे में बताया। फिर उसके बाद ये एक छोटा सा शॉर्ट वीडियो है, फिर एक बड़ा वीडियो डाला मैंने 1 मई 2022 को, 192 लोगों तक ये पहुंचा। देखो वही लोग रिपीट नहीं आते ज़्यादा, तो कोई कोई लोग यहाँ वहाँ भटक जाते हैं, लेकिन देखो यहाँ पर भी मैंने सेम चीज़ बताई है या उसमें जो भी चेंजेस आए वो बताया। 1 मई के बाद डायरेक्ट 31 मई को भी मैंने बताया कि इसमें जो भी बैड न्यूज़ आई थी वो एक चीज़ मैंने बताई हुई है nath bio-genes की। फिर बाद में 31 मई के बाद जुलाई में आया, जून में वीडियो नहीं आया, डायरेक्ट जुलाई में 1 जुलाई 2000 यहाँ पर 22 को आया। तो यहाँ पर भी मैंने कुछ अच्छे सिग्नल आए थे शेयर्स में, वो चीज़ें मैंने बताई है, शेयर की है। तो अभी फ़िलहाल ये कंपनी का बिजनेस देख लो, समझ लो। यहाँ पर मैंने जस्ट एक बार एक वर्ड यूज़ किया था, ये भाजीपाला का बीज वगैरह बनाता है या भाजीपाला वगैरह वर्ड यूज़ किया था, तो किसी व्यूअर को भाजीपाला सुनने में थोड़ा अजीब लगा। मैं तो यहाँ पर जितने हमारे जो छोटे बड़े जो भी छोटे-छोटे इन्वेस्टर रहेंगे, गांव से रहेंगे, कई छोटे सिटीज़ से रहेंगे, छोटे शहर से रहेंगे, उनको भी जो समझ में आए वो भाषा ज़्यादा यूज़ करना आ, सही समझता हूँ। इस वजह से नहीं तो नॉर्मली अगर इंग्लिश ही ज़्यादा फाड़ना है, इंग्लिश ही बोलना है और तो फिर वेजिटेबल्स वेजिटेबल्स वगैरह ज़्यादा बोलूँ या अदर जो भी चीज़ें हैं, देखो इंग्लिश में मोस्ट ऑफ चीज़ें यहाँ पर होती है, उसको ही मैं हिंदी में कन्वर्ट करके बोलने की कोशिश करता हूँ, जिससे आपको क्लियरली सभी लोगों को समझ में आए। ये मेरा मेन मोटिव होता है। नहीं तो जस्ट इंग्लिश पढ़ना है, इंग्लिश में बताना, इंग्लिश लोगों को ही बताना, ये मेरा मेन मोटिव नहीं है। जो कम पढ़े लिखे भी है लेकिन मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, उनको सभी चीज़ें अच्छे से समझ में आए कि वो किस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो कंपनी का क्या बेनिफिट है, क्या फ़ायदा है, थोड़ा बहुत उनको और क्लियरली समझ में आए। इस वजह से मैं ये इस तरीके के वर्ड भी यूज़ करता हूँ, लेकिन किसी किसी को वो चीज़ें भी ऑकवर्ड लग जाती है। देखो रियलिटी है जो है वो एक्सेप्ट करना है, जो मेन चीज़ें हमको सभी चीज़ सभी को सिखाना है, सभी लोगों के लिए करना है, यहाँ पर एक या दो लोगों के लिए नहीं है चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये टोमेटो कोई भाजी से कम नहीं है, टोमेटो भाजी में ही आता है, तो इसके भी बीज बनते हैं। और कोई यहाँ पर आप देख सकते हो कौन से गेहूँ है, तो ये सभी बहुत सारे यहाँ पर इनके प्रोडक्ट के लिस्ट में बता दूंगा। ये 40 साल का इनका कंपनी का एक्सपीरियंस है, ठीक है। और ये सारे जो बीज है, देखो ये सारे चीज़ें ये कंपनी बीज बनाती है। यहाँ पर नाथ सीड यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, हर बीज खरा शक्ति भरा, तो ये बीज बनाती है, ठीक है। और यानी बीज प्रोड्यूस करती है या फिर उसको अच्छे से अच्छा बीज उसको बना के वो मार्केट में या फार्मर को बेचती है। तो फार्मर यहाँ पर देखो 5 लाख से ज़्यादा फार्मर या किसान, 5 लाख किसान यहाँ पर कनेक्टेड है ये कंपनी के साथ, मतलब 5 लाख किसान इससे ही खरीदते हैं, बीज खरीदते हैं, प्रोडक्ट खरीदते हैं। और 150 टाइप के प्रोडक्ट है इनके पास, मतलब इतने टाइप के। और सीड ग्रोवर्स है, दस हज़ार तक सीड ग्रोवर्स है, ग्रो करते हैं सीड, ठीक है। और यहाँ पर 30 टेस्टिंग लोकेशन यहाँ पर है जहाँ पर टेस्ट किया जाता है उसको कि ये बीज का प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं, इससे सच में अच्छे से अनाज आ रहा है क्या नहीं, पौधा आ रहा है क्या नहीं, ये सारी चीज़ें ये इनका मेन काम है। और उसके बाद ये इनका देखो 1000 एकड़ के अंदर इसका रिसर्च एरिया है इनका, तो अच्छा है, ठीक है। और यहाँ पर इनके ट्रेंडिंग प्रोडक्ट कौन कौन से यहाँ पर देख लो, ये नाम है, ठीक है। और किस प्रोडक्ट के लिए क्या ये सारा चीज़ें यहाँ पर देखो, पोहा, नाथ पोहा, खुशी 27, ये कौन सी चीज़ों के लिए क्या है उसके अंदर पूरा ऊपर भी लिखा है। ये जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो ये तहलका करके एक है जो ये राइस ग्रेन के लिए, राइस के लिए है। तो ये अलग-अलग टाइप के अलग-अलग चीज़ों के लिए, भिंडी के लिए है, ठीक है। तो हर टाइप का यहाँ पर टोमेटो के लिए है।
और ये भी अलग टाइप का मतलब अलग अलग टाइप की अलग अलग चीज़ों के लिए यहाँ पर वो प्रोडक्ट्स है, इनके पास सीड्स है, बीज है, तो मेन कंपनी का यही बिज़नेस है। और ये कपास, रुई, कापूस, ये सारी चीज़ें भी कंपनी, उसके भी बीज सभी कंपनी के पास बीज रह गए, इनसे ख़रीदते हैं किसान और वो अपने खेत में लगाते हैं, ठीक है। तो ये कंपनी का बिज़नेस है, चालीस साल से कंपनी है। और लेकिन कंपनी ये बिज़नेस करने के बाद कमाती कितना है, ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट होता है किसी भी इन्वेस्टर के लिए। इन्वेस्ट क्यों करे ये कंपनी में, तो कमाई कितनी होती है। अगर आप समझ लो कि आपने ये कंपनी में इन्वेस्ट किया, अभी चलो ये 176 का भाव पे इसको इन्वेस्ट किया तो आपको कितना रिटर्न आएगा, ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट होता है। तो ये कंपनी में फ़िलहाल परफॉर्मेंस कैसा रहा है देख लो। पहले ये 367 का ये हाई था, इसने बावनवीं की एक साल में इतना हाई था, वहाँ से ये 151 यानी लगभग ये 50-60% से ज़्यादा ये ऑलरेडी गिर चुका है, ठीक है। तो इतनी गिरावट ये शेयर ने दिखाई हुई है और अभी भी गिरावट में ही है शेयर, क्योंकि हाई से ही काफ़ी ज़्यादा ये गिर चुका है। फिर भी कंपनी डिविडेंड देती है, ये सबसे अच्छी बात होती है। कंपनी का डिविडेंड ये आपका एक्स्ट्रा बेनिफिट होता है, जो आपके अकाउंट में, आपके सेविंग अकाउंट में जो पैसा आता है, एक्स्ट्रा ये पैसा आता है। समझ लो कि आपको एक, एक टाइप का बैज ही आ रहा है, इंटरेस्ट ही आ रहा है, ठीक है। और पी थोड़ा सा महंगा है ये कंपनी का, मतलब इसमें अर्निंग करने के लिए आपको ज़्यादा पैसा यहाँ पर देना पड़ रहा है। इसका स्टॉक का पी थोड़ा महंगा आ रहा है और आर ओ सी कम है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड इसमें होता है, डेट कैपिटल भी लगा रहता है। डेट कैपिटल यानी कर्जा जो कंपनी ने उठाया है, इक्विटी कैपिटल मतलब जो हमने शेयर खरीद के कंपनी को पैसा दिया है वो इक्विटी कैपिटल। तो दोनों मिला के उसका साढ़े पाँच टका तक कंपनी रिटर्न जनरेट कर रही है। और रिटर्न ऑन इक्विटी यानी जो कंपनी को हमने जो पैसा दिया, शेयर का पैसा है, इक्विटी का खुद का भी उनका पैसा है, उस पर ये चार टका ही कमा रही है। तो रिटर्न्स ज़्यादा नहीं जनरेट कर पा रही है इतना मार्केट कैपिटल होने के बावजूद। मार्केट कैपिटल देखो साढ़े तीन सौ चौंतीस करोड़ का है, ठीक है। और यहाँ पर अदर डिटेल की बात करेंगे तो देखो एक साल में शेयर में काफ़ी गिरावट ही देखने मिल रही है, कंटिन्यूस गिरावट ही है। चार्ट में कहीं अपसाइड ज़्यादा दिख नहीं रहा है, बड़ा अपसाइड यहाँ पर हमको नज़र नहीं आ रहा है। और यहाँ पर तीन साल में भी देख लो ऊपर से काफ़ी ज़बरदस्त गिर चुका था ये 27 मार्च 2020 को। ये लॉकडाउन में लगभग 157 जो लॉकडाउन में प्राइस आ गया था, फिलहाल अभी भी बीच में ये प्राइस आसपास आ चुका था, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देखो जिसने फिर वो टाइम पे ख़रीदा उसको 400 का भाव मिल गया लॉकडाउन के बाद। जिसने वो टाइम पे गिरावट में जो खरीदता है वो हमेशा प्रॉफिट में होता है, ये समझ लो ये शेयर मार्केट का रूल है। और जो हाई पे खरीदता है वो हमेशा लॉस में ही होता है। तो मेजॉरिटी लोग हाई पे अटक जाते हैं, उसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लॉस हो जाता है, चाहे वो कोई भी हो, कितना भी बड़ा इन्वेस्टर हो, थोड़ा भी हाई पे निकल गया या या गिरावट मतलब गिरते टाइम पे भी ख़रीद लेता है तो ज़्यादा गिरावट में वो फंस जाते हैं। और पाँच साल की बात करेंगे देखो पाँच साल में भी इसने डाउन ट्रेंड ही नज़र आ रहा है इसका पाँच साल से भी और दस साल से भी देखो, लेकिन अपसाइड एक बार दिखाया था, दस साल में इसने अच्छा परफॉर्म किया था। और यहाँ पर ये प्राइस था वो टाइम पे पचास रुपये का शेयर, यहाँ पर इसने साढ़े पाँच सौ मतलब दस गुना तो हो गया था ये शेयर। जस्ट यहाँ पर ये 2014 की बात है, 2014 से लेके 2000 यहाँ पर 18, चार साल के अंदर दस गुना का भाव बन गया था, समझ लो एक लाख का दस लाख बन जाता। लेकिन वहाँ से फिर शेयर ने गिरावट, देखो एक कोई ना कोई शेयर, कोई मोस्ट ऑफ शेयर ऐसे होते हैं जो जितना जल्दी रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा देता है उतनी जल्दी उसको उसका नुकसान भी करा देता है, क्योंकि इसमें बड़े इन्वेस्टर निकलना जैसे चालू करता है शेयर का भाव गिरना चालू हो जाता है, ये होता है। और मैक्स की बात करेंगे तो मैक्स में भी देखो 2014 से ही कंपनी के रिजल्ट्स बता रहे हैं या उसके चार्ट्स बता रहे हैं, तो वही चार्ट्स रिपीटेड बता रहा है। और प्रॉज में, प्रॉज मतलब पॉजिटिव चीज़ें इसमें क्या है कि इसका बुक वैल्यू, जो बुक वैल्यू होता है वो नेट असेट होता है, असेट काफ़ी अच्छा है कंपनी का। कंपनी के पास असेट अच्छा हो तो ये कंपनी मतलब समझ लो कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए सही होता है, ठीक है। और कॉन्स की बात करेंगे तो company has deliver poor sales, sales तो ख़राब कर रही है दस, दस परसेंट के हिसाब से पाँच साल के पाँच साल में। और company has low return on equity, return on equity भी काफ़ी ख़राब है इसका। और डिविडेंड पे आउट भी थोड़ा कम है, कम देती है डिविडेंड, और ज़्यादा दे तो ऐसा एक्सपेक्टेशन ये रखा हुआ है। और पीयर कंपैरिजन में ये आठवें नंबर पे फ़िलहाल, क्योंकि मार्केट कैपिटल जो सस्ता है या कम है वो कंपनी सबसे नीचे होती है, तो इसका मार्केट कैपिटल काफ़ी कम है, 334 करोड़ की है। इसके कंपेयर में देखो बहुत सारी कंपनियां जिनका मार्केट कैपिटल उससे भी ज़्यादा है, ठीक है। और इसके क्वार्टरली Results की बात करेंगे तो देखो क्वार्टरली Results यहाँ पर शो हो रहे हैं और मैंने हमेशा से कहा था जून क्वार्टर में सबसे अच्छे Results आते हैं। और ये व्यूअर ने मुझे बताया कि इस पर आपने अपडेटेड वीडियो या Results के बारे में नहीं बताया, इस वजह से मैंने ये वीडियो बनाया है। मुझे याद है कि मुझे ये हर इस पे बनाना है क्योंकि जून क्वार्टर के बहुत सारे शेयर्स के बारे में वीडियोज़ आ चुके हैं, लेकिन मैं मेरे portfolio के शेयर्स ही बताता हूँ। इस वजह से मैं मेरे एक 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 करके सभी शेयर्स पर उसके रिजल्ट शो करना चालू किया था और एक ही दिन में बहुत सारे वीडियोस बनाना मेरे लिए तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि मैं इतना एक ही वर्क करते नहीं होता, तो मैं मेजॉरिटी टाइम बहुत सारे बिजनेसेस और काम वगैरह करते रहता हूँ, तो इस वजह से ज़्यादा टाइम नहीं मिलता वीडियोस बनाने के लिए, और शेयर मार्केट का भी करते ही रहता हूँ। तो मोस्ट ऑफ ये पॉसिबल नहीं होता कि ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन में वीडियो बना लूँ, और इस वजह से मैं ज़्यादा नहीं बना पाता। और एक आध वीडियो आ जाता है एवरीडे में, कोशिश करता हूँ एवरीडे में एक वीडियो आ जाए। और लेकिन ये शेयर पे देखो फ़िलहाल हमेशा से ये रहा है कि जून के क्वार्टर के रिजल्ट्स हमेशा अच्छे होते हैं और मैंने बोला भी था जून क्वार्टर के रिजल्ट्स अच्छे ही होंगे। जब इसका प्रीवियस रिजल्ट आया था तब ये जैसे मार्च के रिजल्ट तो और ये बैड न्यूज़ बताया था मैंने 116 करोड़ का यहाँ पर कंपनी को घाटा हुआ है और इसके बाद जून के क्वार्टर में अच्छे रिजल्ट्स आएंगे मैंने कहा था, ये भी हुआ। तो मेन कैसा होता है कि खेती और किसान का काम यही होता है, जून से जब बारिश होती है, बारिश के ऊपर डिपेंड है, तो तभी से इनका अनाज खरीद, ये बीज खरीदना चालू हो जाता है, खेती करना चालू हो जाता है और उसके बाद ये जून के अंदर वो फ़र्क दिख जाता है, जून क्वार्टर में अच्छे खासे आ जाते हैं क्योंकि ये अप्रैल से लेके जून तक के यहाँ पर सेल होता है। तो 209 करोड़ का कंपनी ने सेल किया है। लास्ट ईयर के मुकाबले थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन ठीक है, खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर देखो तेईस परसेंट तभी कमा लिया था लास्ट ईयर में और अभी सोलह टका कमा रहा है, ठीक है। और मतलब थोड़ा थोड़ा कम ही हुआ है, एक्सपेक्टेशन से थोड़ा कम है। और यहाँ पर यहाँ पर 45 करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था, अभी 31, तो थोड़ा थोड़ा कम ही नज़र आ रहा है। नेट प्रॉफिट 45 था, यहाँ पर नेट प्रॉफिट 31 हुआ है। तो इस वजह से थोड़े लास्ट ईयर के हिसाब से ख़राब है, लेकिन क्वार्टर के हिसाब से अच्छे ही है। देखो ये क्वार्टर के हिसाब से अगर देखा जाए, मार्च से कंपेयर करने जाए तो फ़िलहाल अभी रिज़ल्ट पॉजिटिव में है। तो ऐसे ही रिज़ल्ट्स रहे, ज़रा बड़े अच्छे ज़्यादा रिज़ल्ट्स रहे तो कंपनी के लिए भी अच्छा ही होता है, और नहीं तो फिर इसी तरीके से चलता रहेगा। और अभी हम इसके प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो देखो सालों से जो इसका 2011 से जो प्रॉफिट का सिलसिला चल रहा है, किस तरीके का प्रॉफिट कर रही है कंपनी, ये देख लेते हैं। 80 करोड़ का सेल स्टार्टिंग में किया था 2011 में, अभी देखो फ़िलहाल 275 करोड़ का चल रहा है। ये फ़िलहाल का सेल है, ये मार्च 2022 तो क्लोज़ हो गया, ख़त्म हो गया इसका, ठीक है। मार्च 2022 में एक साल ख़त्म हो जाता है और नेक्स्ट ईयर 2023 में, मार्च 2023 में नेक्स्ट ईयर के इसमें ये पूरा ज़्यादा से ज़्यादा सेल आने की उम्मीद है, क्योंकि ऑलरेडी ये आंकड़ा पार कर चुका है 275 तक ये अभी फ़िलहाल पहुंच चुका है, लेकिन सेल बहुत अच्छा किया है कंपनी ने, तो इस वजह से पॉजिटिव चीज़ ये देखने मिल रही है। ये टीटीएम जो करंटली चल रहा है, सभी महीनों का सेल पकड़ के ये फिगर आता है। और बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट थोड़े कम हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर एक्सपेंसेस की वजह से, और एक्सपेंस जितना कंट्रोल में रहे उतना कंपनी के लिए अच्छा होता है। और यहाँ पर देखोगे तो 9% ही मार्जिन कंपनी कमा रही है, पहले से सालों से अच्छा मार्जिन कमा रही है। ये आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है कि ये कंपनी देखो मार्जिन काफ़ी अच्छा मिल रहा है, कभी कम ज़्यादा कम ज़्यादा सेल कर करके भी कंपनी 20, 22, 23, 24 का मार्जिन कमा रही है, तो इससे कंपनी को कभी घाटा ज़्यादा होता नहीं है। इस वजह से लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो कंपनी ने ज़्यादा किसी को घाटा दिया नहीं है। और यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर प्रॉफिट बिफोर टैक्स वगैरह ये माइनस में आ गया है ऑलरेडी। और मेन चीज़ है अदर इनकम के वजह से, अदर इनकम पे कभी डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मार्च 2022 में भी अदर इनकम में किधर तो घाटा किया, कहीं का इन्वेस्टमेंट हो सकता है या कुछ हो सकता है जहाँ से अदर इनकम में इनको घाटा हो रहा है। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हो, होती है जो यहाँ पर सेल ऑफ कुछ चीज़ें होती है जो असेट हो सकता है या कुछ सिक्योरिटी हो सकती है, कोई भी हो, जो भी चीज़ें बेच के इनको जो लॉस होता है, ठीक है, वो लॉस यहाँ पर होता है, ये गिना जाता है। तो इस वजह से ये लॉस है, नहीं तो कंपनी के सेल के हिसाब से कोई लॉस कंपनी का है नहीं, ठीक है। लेकिन वो लॉस में वो कंपनी का ही लॉस है, इस वजह से वो शो करना पड़ता है, दिखाना पड़ता है। तो फिलहाल अभी भी वो कैरी फॉरवर्ड हो रहा है लॉस, ठीक है। तो यहाँ पर 78 करोड़ का फिर भी लॉस चल रहा है, ये ख़राब चीज़ है। फ़िलहाल तो जो भी चीज़ें हैं वो अदर सोर्स यहाँ पर या अदर इनकम के ऊपर ज़्यादा डिपेंड नहीं होना चाहिए। तो सिर्फ वो ही सेल का चीज़ ख़राब है, बाकी चीज़ें यहाँ पर कंपनी में तो फ़िलहाल से अच्छा ही चल रहा था अभी तक, ठीक है। और यहाँ पर हम देखेंगे स्टॉक का सी ए जी आर ये सालों से हमको लॉस ही देती आ रही है, मतलब जो भी इन्वेस्टर पहले से है इसके अंदर, यहाँ पर आप देख सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने पाँच साल हो, तीन साल हो, एक साल हो, लॉस ही किया है। और दस साल का तो यहाँ पर शो नहीं कर रहा है क्योंकि 2014 से कुछ मार्केट में है, ठीक है, मार्केट में, शेयर मार्केट में उसके लिस्टिंग हुई है। तो इस वजह से ये हमको 2011-12 से अगर लिस्टिंग होती तो हमको 10 साल के भी नज़र आ जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो फ़िलहाल कंपनी ने फ़िलहाल मोस्ट ऑफ मेजोरिटी लोगों को लॉस ही दे रही है और ये लॉस परमानेंट नहीं होते, फिर से कंपनी और अच्छे रिटर्न्स देखो कंपनी पहले से प्रॉफिट जनरेट करते हुए आ रही है। और फ़िलहाल यहाँ पर ये अदर चीज़ों के वजह से या अदर इनकम के वजह से ये कंपनी लॉस में है और ये अदर इनकम का लॉस नहीं दिखे तो कंपनी प्रॉफिट में ही आपको नज़र आएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें तो कंपनी की हमने क्लियरली समझ ली, लेकिन यहाँ पर अभी इस पर लोन कितना है ये इम्पोर्टेंट होता है कि किसी भी कंपनी पर लोन जितना ज़्यादा हो कंपनी के लिए बहुत वो रिस्क होता है। तो कंपनी पे लोन थोड़ा मैनेजेबल है, ज़्यादा लोन नहीं है। 93 करोड़ का कंपनी पर लोन है, उससे पहले 101 करोड़ का था और 2023 तक कितना लोन रहता है कंपनी पर वो भी हम देखेंगे। अगर इसमें इन्वेस्टमेंट किसने किसने किया है, हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो देखो प्रमोटर थोड़ा खरीदा है प्रमोटर ने, ये चीज़ अच्छी है। जून में थोड़ा सा 0.2% प्रमोटर खरीद रहा है, प्रमोटर खुद खरीद रहा है, यानी अच्छी चीज़ होती है। एफ I S foreign के इन्वेस्टर भी खरीद रही है, ये भी एक अच्छी चीज़ है, लेकिन डोमेस्टिक इन्वेस्टर बेच रहा है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर में इंडिया के बड़े इन्वेस्टर शामिल होते हैं, म्यूचुअल फंड शामिल होता है, तो इसके अंदर उन्होंने थोड़ी सेल की है। और यहाँ पर पब्लिक भी खरीद रही है, पब्लिक ने खर-, खरीदारी रखी है चालू, तो ये भी चीज़ अच्छी है। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा परसेंटेज बढ़ चुका है, थोड़े-थोड़े शेयर्स बढ़ चुके हैं, सिर्फ डी आईज ने बेचे हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ पर चीज़ें पॉजिटिव है, थोड़ी बहुत नेगेटिव भी है, और इस वजह से इसके मिक्स होने की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा तो यहाँ पर मिक्स, मिक्स रिजल्ट है इसके। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से या थोड़ा और टाइम के हिसाब से थोड़ा शेयर तो अच्छा ही है, इतना कोई ख़राब है नहीं। और हमेशा कोई भी शेयर या कोई भी कंपनी जो फार्मिंग के ऊपर डिपेंड है, खेत पे डिपेंड है, जो किसानों पर डिपेंड है, तो देखो ऑलरेडी किसान, हमारे देश के किसान जो है उनका तो काफ़ी नुकसान हो जाता है मोस्ट ऑफ टाइम, तो उस वजह से, लेकिन वो उसी पे लोग आज भी जीवित है, ज़िंदा है। वो देश का पूरे सबका सबका अनाज प्रोवाइड करने का, अनाज सबको देने का, उगाने का काम करते हैं। तो मेन हम भी एक तरीके से वैसे जो कंपनी जिनके लिए काम कर रही है उन पर हमने पैसा लगाया है, तो कभी अच्छा फल मिलेगा या कभी थोड़ा बहुत कम मिलेगा, लेकिन फिर भी हम इन्वेस्टेड, मैं तो इसमें इन्वेस्टेड हूँ और मेरा यहाँ पर पैसा ज़्यादा लगा है, ये मैं बता देता हूँ। नहीं तो आपको लगेगा मैं खुद इन्वे-, क्योंकि मैं खुद इन्वेस्टेड ही शेयर्स के बारे में बात करता हूँ, ये चैनल उसी के लिए है। अदर चैनल पे आपको बहुत सारे शेयर्स के बारे में पता चलेगा, लेकिन यहाँ पर सिर्फ मेरे ही शेयर्स के बारे में ज़्यादा आपको पता चलेगा। कोई रिक्वेस्टेड होगा तो व्यूअर के डिमांड पे बना देता हूँ, उनके कोई portfolio का शेयर होता है तो ठीक है, नहीं तो नॉर्मली मैं मेरे ही शेयर्स के बारे में बताता हूँ। और देखो जो मेरे प्रॉफिट में चल रहे हो उनके बारे में मैंने यहाँ पर वो सारे शेयर्स मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे, ये रिलायंस इंफ्रा वगैरह, सिंटेक्स, तो मेजॉरिटी स्टॉक मैंने डाला है, जीएमआर, तो ये सारे स्टॉक की इन्फॉर्मेशन मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। और जो जिसमें से प्रॉफिट लिया है वो भी सारी चीज़ें मैं बता चुका हूँ, कौन से में अभी लॉस चल रहा है, कौन से में प्रॉफिट चल रहा है। तो देखो मैं क्लियर रहना चाहता हूँ, वही चीज़ें ज़्यादा अच्छी होती है, जो ट्रू है, जो सही है, सच है, वही चीज़ें मैं लोगों तक पहुँचाना चाहता हूँ। कोई बहलाना फुसलाना या गलत चीज़ें बताना नहीं चाहता, क्योंकि खुद भी इन्वेस्ट करके अच्छा खासा अर्न कर लेता हूँ इससे मार्केट से। तो यहाँ पर देखो nath bio-genes का यहाँ पर फ़िलहाल 175 यहाँ पर प्राइस जो दिखा रहा है, और यहाँ पर 276 मेरा खुद का प्राइस है। यहाँ पर देख लो मेरे रिटर्न्स इन नेगेटिव में है, अभी भी 36% मैं खुद नेगेटिव में हूँ, माइनस में हूँ। उससे भी ज़्यादा कुछ शेयर और भी है जो और लॉस में है, या अप डाउन चलते रहता है, कोई बात नहीं। लेकिन यहाँ पर इसके बारे में देखो, ये nath bio-genes का ही है, ठीक है। तो nath bio-genes का यहाँ पर आप देख लो, इसने जो बावन वीक लो जो है इसका यहाँ पर 151 का है और यहाँ पर जो हाई है 367 का है। और फिर भी देखो उस दिन गिरावट इसने दिखाई है, दो परसेंट की गिरावट दिखाई थी। ऑलरेडी मार्केट उस दिन यानी फ्राइडे के दिन यानी 19 अगस्त को काफ़ी गिरा था। 19 अगस्त को ज़्यादा मेजॉरिटी गिरावट इसमें देखने, बहुत सारे शेयर्स में या मार्केट ही कम्प्लीटली गिरा है, उस वजह से शेयर्स बहुत सारे गिरे थे, ठीक है। और लेकिन उसमें भी ये जस्ट दो ही परसेंट गिरा। ये शेयर ही बावन परसेंट डाउन है आज भी बावन वीक हाई से। यहाँ पर मैंने जो डेटा बना के रखा है इसमें कौन से कौन से शेयर कितने, यानी मेरे शेयर्स बावन वीक हाई पे कितना गिरावट में है हाई से, तो हाई में ये देखो बावन वीक हाई के हिसाब से बावन परसेंट ही गिरावट में है और सोलह परसेंट इसने रिकवर कर लिया है लो से। जो लो है इसका 151 का, उससे 16 परसेंट ये ऊपर आ चुका है। अभी भी इसमें बाय दिख रहा है मुझे, अभी भी मैं इसको बाय कर सकता हूँ। अगर पी वाइज देखा जाए, पी नॉट एप्लीकेबल बता रहा है क्योंकि पी काफ़ी महंगा हो चुका है, इस वजह से इसको बाय नहीं कर सकते। लेकिन जो पी वाइज अगर देखा जाए, लेकिन इसको डाउन वाइज देखा जाए काफ़ी डाउन है, अभी भी इसमें अपसाइड की मूवमेंट आने के चांसेस होते हैं, इस वजह से मैं इसको बाय रखा हूँ, ठीक है। और ये ये ऑटोमेटिकली फॉर्मूले लगा के रखे हैं मैंने। और ऊपर से यहाँ पर अगर रिकवरी वाइज देखा है तो अब और भी रिकवरी आनी बाकी है, इसमें जस्ट कम ही रिकवर हुआ है, तो इस वजह से भी बाय ही रखा है मैंने, ठीक है। तो इस वजह से ये शेयर को फ़िलहाल अभी भी बाय करके, मैं तो खुद भी बाय कर रहा हूँ, इसमें और भी मेरा प्राइस कम होते आया है। मेरा लेटेस्ट प्राइस मैं यहाँ पर अपडेट करना चाहूँगा कि मेरा प्राइस इससे भी कम आया हुआ है, तो इस वजह से ये शेयर फ़िलहाल काफ़ी काफ़ी आगे जाने की यहाँ पर आगे जा सकता है और चांसेस है इसमें, ठीक है। तो इस वजह से ये शेयर में अभी भी रह सकते हो, होल्ड कर सकते हो। और यहाँ पर मैं जस्ट आपको मेरा जो लेटेस्ट प्राइस है वो अपडेट करने के लिए मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि फ़िलहाल मेरा अभी का प्राइस क्या है, क्योंकि मैंने यहाँ पर लेटेस्ट प्राइस अपडेट किया हुआ नहीं है। और मेरा लेटेस्ट प्राइस अभी भी देखो मैं कंटिन्यूसली ये शेयर में बाइंग चालू रखा है मैंने, ठीक है। तो बाइंग चालू रखने के वजह से ये शेयर अभी कितने यहाँ पर 272.50, तो मैंने थोड़े बहुत शेयर और ख़रीद लिए, तो मैं ख़रीदते रहता हूँ। तो 272.50 का मेरा अभी यहाँ पर प्राइस आ रहा है, फिर भी मैं 35% डाउन में हूँ, कोई बात नहीं। लेकिन और भी यहाँ पर ख़रीदारी जब जब मुझे लगे, अभी भी गिरावट, उस दिन गिरावट था तो ख़रीद लिया, और भी गिरावट या कुछ या जब लगेगा तब मैं ख़रीदते इसमें रहूँगा और इसका ये प्राइस में थोड़ा और डाउन लाऊँगा, ठीक है। तो फ़िलहाल इसका प्राइस अगर मैं 200 तक भी लाता हूँ और 200 के ऊपर ये चला जाता है तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ से मैं ले सकता हूँ। और पहले से ही इसी तरीके की स्ट्रैटेजी करके ही मैंने बहुत सारा यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट कर चुका हूँ। और ये कुछ लॉन्ग टर्म के भी अभी देखो बहुत सारे शेयर्स प्रॉफिट में भी चल रहे हैं, नहीं तो लगेगा कि प्रॉफिट नहीं करता, प्रॉफिट करता हूँ। और ये जो यहाँ पर मैंने लिस्ट जो दिखा रहा हूँ ये सारे शेयर्स मेरे प्रॉफिट के शेयर्स है, सब में मैंने ये प्रॉफिट लिया है। ये जितना मैं लिस्ट नीचे लेके जा रहा हूँ ये सारे शेयर्स में मैंने प्रॉफिट ले चुका हूँ। और ये और भी शेयर्स है जो यहाँ पर ऐड करने बाकी है, बहुत सारे यहाँ पर रिटर्न्स देख सकते हो कितने रिटर्न्स मैंने यहाँ पर बुक किए हैं। अगर मैं बुक नहीं करता तो कोई कोई शेयर्स और भी आगे भागे हैं, कोई कोई गिरे भी है। तो ऐसे बहुत अच्छे अच्छे शेयर्स के बारे में यहाँ पर मेरे चैनल पे आपको देखने मिलेगा, जिसमें मैं कम भी प्रॉफिट लेने के बाद भी वो शेयर कुछ महीने बाद या कुछ साल बाद तो और भी अच्छे रिटर्न देते हैं। लेकिन ये मैंने बहुत पहले रिटर्न्स लिए हुए शेयर्स है, ठीक है। तो जस्ट उसको अगर आप होल्ड भी करते तो कोई यहाँ पर आपको ज़्यादा नुकसान नहीं होता। किसी किसी में ज़्यादा भी मैं प्रॉफिट ले लेता हूँ, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो पीएनबी हाउसिंग में मैंने 132% का प्रॉफिट लिया था, ठीक है। तो ऐसे बहुत ज़्यादा से ज़्यादा भी प्रॉफिट मैंने 300-300% भी बुक किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो 303% का प्रॉफिट बुक किया है अलाइड डिजिटल सर्विसेज में। तो होता है लॉन्ग टर्म, कोई लॉन्ग टर्म के लिए रखता हूँ, कोई शॉर्ट टर्म के लिए रखता हूँ। यहाँ पर 323 जिंदाल स्टील एंड पावर में। तो इस तरीके का सभी टाइप के वीडियोस मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म जिसमें भी मैंने, और ये रियलिटी है, रियलिटी में शो करना चाहता हूँ। चलो आपने जो मेरे पहले के नहीं देखे रहेंगे तो अभी लेटेस्ट जो भी मेरे portfolio में ये तो है शेयर्स जो गिरावट भी दिखा रहे हैं, तो वो गिरावट से मैं कैसे प्रॉफिट में से निकल रहा हूँ ये भी आपको देखने मिलेगा। और अभी अभी लेटेस्टली रेपको होम करके जो मेरे portfolio का शेयर है, और वो रेपको होम भी 50-60% गिरा था, आज वो शेयर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर रेपको होम फाइनेंस जो मेरे portfolio में है वो काफ़ी अभी कम गिरावट दिखा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। तो रेपको होम यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हो 8% की गिरावट दिखा रहा है, और ये पहले 40-50% की गिरावट पहले गिरावट में था और सडनली ये बहुत स्पीड में भाग रहा है। अब भी रिसेंट मैंने वीडियो बनाया था, इसने लो से देखो 118% रिकवर हो चुका है इसके लो से। तो फिलहाल अभी भी ये शेयर 28% सिर्फ बावन वीक हाई से नीचे है, और मेरा ये प्रॉफिट देके ही ऊपर जाने वाला है, ये हाई तोड़ के ऊपर जाएगा ये ज़रूर मुझे ऐसा लगता है। इस वजह से अभी भी मैं इसमें इन्वेस्टेड, तो मेजॉरिटी में देखो जल्दी किसी भी शेयर को बेचता नहीं, लॉस में तो बेचता ही नहीं, मेरी आदत है। और जब तक कंपनी बंद नहीं होती तब तक वो कंपनी में रहना मुझे पसंद होता है। तो इस वजह से ये शेयर में भी रहूँगा और nath bio-genes में से भी मैं आपको, आपके सामने प्रॉफिट निकाल के दिखाऊंगा। जो लोग चैनल से जुड़े हैं, जो होप में है, उनके लिए ये होप ही है कि ये चैनल पे आपको भरोसा मिलेगा, पेशेंस मिलेगा और अच्छे शेयर्स मिलेंगे। देखो, ख़राब शेयर को मैं ज़्यादा होल्ड करने का किसी को नहीं बोलूँगा, या हर एक की अपनी मर्ज़ी होती है। और अभी भी यही कहूँगा कि अगर आपको खुद को लगे कि नहीं ये शेयर आपको लगे रखना चाहिए तो रखो, नहीं रखना चाहिए लगता है मेरे बातों में नहीं आना है तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको रखने की, बिंदास बेच के निकल जाओ, टेंशन फ्री रहो। ऐसे बहुत सारे शेयर मार्केट में लोग आते हैं और निकल भी जाते हैं, तो कोई बात नहीं। लेकिन जो लॉन्ग टर्म का सोच के रखता है, जो बड़ी सोच रखता है, दूर का सोच के रखता है, उनके लिए ये चैनल पे इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी हमेशा और उनके लिए ही ये सिखाने की कोशिश करता हूँ। जो बहुत क्विक और छोटा टाइम का शॉर्ट टर्म पीरियड का उनका सोच रहता है या उनको रहना रहता है, उनके लिए मोस्ट ऑफ या इंट्राडे की ज़्यादा सोच रखते हैं उनके लिए नहीं है, क्योंकि इंट्राडे वगैरह मैं कर चुका हूँ। जितना मैंने इंट्राडे में नहीं कमाया ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में ही ज़्यादा कमा लिया है, ये मुझे पता है, क्योंकि इंट्राडे में आता भी है जाता भी है, दोनों चीज़ें होती है। तो ये मेरा खुद का लाइव एक्सपीरियंस है और ये मेरे एक्सपीरियंस की वजह से मैं सारी चीज़ें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपने जो भी सीखा, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो अगर नए हो तो, अगर पुराने हो तो वीडियोस को लाइक भी किया करो, नए लोग भी लाइक करो और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करो अगर कोई दोस्त आपका ये शेयर में इन्वेस्टेड है तो, ठीक है। तो thank you very much for watching my video, thank you, bye bye.